नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
चलिए आइए इस वीडियो में हम लोग अपने सारे कॉन्सेप्ट्स को समराइज कर लें जो भी हमने पढ़े हैं पृष्ठ क्षेत्रफल और आयतन से रिलेटेड। तो यहाँ पे हमने बात करी ठोसों की और उसके पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन की। और सबसे पहले हम ये देखेंगे कि अगर हमारे पास ठोसों का संयोजन हो रहा है तो उसके पृष्ठीय क्षेत्रफल पे क्या असर होगा। तो हमने अलग अलग जो ठोस देखे वो थे घन, घनाभ, शंकु, गोला, अर्धगोला और बेलन। और हमने ये भी देखा कि उनके जो अलग अलग पृष्ठीय क्षेत्रफल हैं वो क्या होते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे अगर हम घन और घनाभ की बात करें तो यहाँ पे हमारे पास पूर्ण पूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल जो है वो इनके जो समतल हैं उनके सारे पृष्ठीय क्षेत्रफल को ही जोड़कर मिल जाता है, क्योंकि यहाँ पे हमें कोई भी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल नहीं मिल रहा। परंतु अगर हम ये बाकी चारों आकारों पर ध्यान दें जो कि है शंकु, गोला, अर्धगोला या बेलन, तो यहाँ पे हमको समतल पृष्ठीय क्षेत्रफल के साथ साथ वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल भी मिल रहा है। इसीलिए जब हम पूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निकाल रहे हैं तो हम सीएसए और फ्लैट सरफेस का जो सरफेस एरिया है उन दोनों को ऐड कर रहे हैं। फिर हमने ये देखा कि यहाँ पे जब हम शंकु की बात कर रहे थे तो ऊंचाई और आधार के त्रिज्या के साथ साथ यहाँ पे हमारे पास एक और त्रियक ऊंचाई आ जाती है जिसको हम एल से डिनोट करते हैं, और इसका उपयोग जब हम वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालते हैं वहां पे उपयोग भी होता है। और इस तरह से हमने देखा कि हमारे पास पूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल के जो सूत्र आए, एक घन के लिए सिक्स ए स्क्वायर, एक घनाभ के लिए two L P plus B H plus H L, और अगर हम शंकु की बात करें तो pi r L plus pi r square. अगर हम एक गोले की बात करें तो पाई आर स्क्वायर. अगर हम एक अर्ध गोले की बात करें तो यहाँ पे फिर से हमारे पास जो दो क्षेत्रफल हैं वो बन जाते हैं। एक है वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल जिसके जो आधा हो जाएगा गोले का, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऊपर हमें एक और वृत्तीय क्षेत्रफल मिल रहा है और इसलिए उसका भी हमने यहाँ पे क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर यहाँ पे योगफल कर दिया। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जब हम बेलन की बात कर रहे हैं तो पूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल के लिए फिर से हम वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल और ऊपर नीचे मिलने वाले जो समतल क्षेत्र हैं उनका भी क्षेत्रफल योग कर रहे हैं, और इसलिए हमें two pi r h plus two pi r square मिला, जिसमें से हम टू पाई आर को अगर उभयनिष्ठ निकाल लें तो एस एच प्लस आर हमारे पास बचेगा। मगर ये जो भी हमने यहाँ पे ठोस पढ़े ये अलग अलग आकार पढ़े और जो कि बिल्कुल बेसिक हैं, लाइक हमने बेसिक शेप्स यहाँ पे पढ़े जो प्राथमिक शेप्स हमारे पास होते हैं। बट जब हम अपने चारों तरफ देखते हैं तो जो भी हमें वस्तुएं मिलती हैं वो एक या एक से ज्यादा इन आकारों से मिलकर बनी होती हैं। और कुछ वैसी जो आकृतियां हैं वो यहाँ पे मैं आपको दिखा दूं कि जैसे एक आइसक्रीम कोन ले लें या फिर आप एक नाइट लैंप ले लें या फिर आप एक लट्टू ले लें, तो इन सब में ही आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक अर्धगोला और एक शंकु का जोड़ है, यहाँ पे एक अर्धगोला, एक बेलन और एक घनाभ का जोड़ है, यहाँ पे एक बेलन और एक अर्धगोला और एक शंकु, तीनों का ही जोड़ मिल रहा है। तो अब प्रश्न ये उठता है कि जब ऐसा संयोजन हो रहा है तो पृष्ठीय क्षेत्रफल पे क्या असर होगा। तो उदाहरण के लिए अगर हम सिर्फ इस आइसक्रीम कोन की बात करें तो यहाँ पे आप आइसक्रीम कोन को देख सकते हैं कि दो प्राथमिक जो हमारे पास यहाँ पे आकार हैं वो है एक अर्धगोला और यहाँ पे एक शंकु, और इन दोनों को जोड़ करके हमें ये ठोस मिला। परंतु अगर हम इसके पृष्ठीय क्षेत्रफल की बात करेंगे तो क्या हम कह सकते हैं कि हम पृष्ठीय क्षेत्रफल अर्धगोले और पृष्ठीय क्षेत्रफल शंकु का जोड़ दें तो हमको यहाँ पे इस जो संयोजन से मिलने वाला ठोस है उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल मिल जाएगा? तो अगर आप ऐसा सोच रहे होगा तो ये यहाँ पे एक थोड़ी सी छोटी सी त्रुटि हो रही है, क्योंकि जब भी हम इस तरीके से इन्हें जोड़ते हैं तो यहाँ पे एक क्षेत्रफल है जो कि यहाँ पे समतल क्षेत्रफल था, अर्धगोले का भी और शंकु का भी, वो छुप रहा है। और हम जब भी किसी भी ठोस के पृष्ठीय क्षेत्रफल की बात करते हैं तो हम सिर्फ उन्हीं क्षेत्रफलों का योग लेते हैं जो कि हम छू सकते हैं या फिर हम कह लें कि जो कि हमें बाहर की तरफ से दिख रहे हैं। जो यहाँ पे छुप गए हैं उनको हमें योगफल में नहीं लेना है। इसीलिए जब हम यहाँ पे पूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निकाल रहे हैं नए ठोस का, तो हम यहाँ पे पूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल अर्धगोले का और शंकु का ना जोड़ करके सिर्फ और सिर्फ उनका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ही जोड़ रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे जो समतल वाला पृष्ठीय क्षेत्रफल था वो तो दोनों ही में छुप गया। तो मुझे आशा है आपको ये बात अच्छे से समझ में आ गई। अब बात करते हैं कि अगर हम दो ठोसों का संयोजन कर रहे हैं तो उसके आयतन पे क्या असर होगा। तो जैसा कि अभी हमने देखा कि हमारे पास अलग-अलग तरीके के ठोस हैं, जैसे कि एक घन या घनाभ या फिर शंकु या फिर गोला या अर्धगोला या फिर बेलन, और इनके जो आय, आयतन है वो भी हमें पता है। लाइक जो घन है उसका आयतन हो जाएगा उसकी साइड का त्रिघात, और जो भी हमारे पास उत्तर आएगा वो क्यूबिक यूनिट्स में होगा। इसी तरीके से अगर हम एक घनाभ की बात करते हैं तो उसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई का जो भी गुणनफल आएगा वो उसकी आयतन हो जाएगी। अगर हम शंकु की आयतन की बात करते हैं तो वो एक तिहाई होगा पाई आर स्क्वायर एच का, और अगर हम एक गोले की बात करते हैं तो उसकी आयतन होगी चार बटे तीन पाई आर क्यूब, और अगर हम एक अर्ध गोले की बात करते हैं तो वो जो पूरा गोला है उसकी आयतन की आधी हो जाएगी, इसीलिए है दो बटे तीन पाई आर क्यूब। और अगर हम एक बेलन की बात करते हैं तो इसकी आयतन हो जाएगी पाई आर स्क्वायर एच. और हमने ये भी देखा कि हमारे पास अगर यहाँ पे जो दिए गई आकृतियां हैं, जो यहाँ पे दिए गए ठोस हैं, उनकी जो हमारे पास आयतन है वो ही सिर्फ योगफल हो जाती है अगर हम एक से ज्यादा ठोसों को जोड़ करके कोई ठोस बनाएं। तो अगर हम यहाँ पे बात करते हैं अपने चारों तरफ देखे जाने वाली जो वस्तुएं हैं उनकी, जैसे कि एक आइसक्रीम कोन या फिर एक लैम्पशेड या फिर एक हम इस तरीके के लट्टू की बात कर लें, तो यहाँ पे आप अगर इनकी, इन वस्तुओं की जो आयतन है वो निकालना चाहेंगे तो इसके लिए आपको बस जो इनके अलग-अलग ठोस हैं उनकी आयतन निकाल करके उसका योगफल कर दीजिए। तो ये बिल्कुल भी जटिल नहीं है, काफी सरल बात है कि अगर हम ठोसों का संयोजन कर रहे हैं तो जो ठोस का संयोजन किया जा रहा है वही आयतन में सिर्फ योगफल हो जाएगा। तो जैसे कि अगर हम एक आइसक्रीम कोन की बात करें जो कि एक अर्धगोले और शंकु का जोड़ है, तो अगर आपको इस आइसक्रीम कोन की आयतन निकालनी है तो आप बस अर्धगोले की आयतन और शंकु की आयतन का योगफल निकाल लें। तो काफी सरल है ये समझना कि किस तरह से जो हमारा नया ठोस है उसकी आयतन हम निकाल सकते हैं। इसके बाद हमने देखा कि अगर एक ठोस जो है वो अपना आकार बदल ले और दूसरे आकार में उसका रूपांतरण हो जाए तो उसकी जो आयतन है वो नहीं बदलती। और इस बात को हम ऐसे समझ सकते हैं कि, कि अगर हमारे पास कोई एक ठोस बेलन है और उससे हम एक नया गोला बना लें तो बेल की बेलन की आयतन और इस गोले की आयतन बराबर रहेगी। या फिर अगर आपके पास एक ठोस बेलन है और आप उससे छोटे अलग-अलग बेलन बना लें तो जो भी ये छोटे बेलन हैं उनकी आयतन का अगर आप योगफल करेंगे और आपने जो बड़ी बेलन ली है उसकी आयतन देखें तो दोनों का जो मान है वो बराबर आएगा। और अगर आपके पास एक इस तरीके का भी केस है कि जहां पे आपके पास एक बड़ा बेलन है और उससे आप अब छोटे-छोटे शंकु बना रहे हैं तो भी आपके पास जो ये बड़ा बेलन था जिसको आपने रूपांतरण किया उसकी आयतन जो है इन छोटे शंकु की आयतन के योगफल के बराबर होगी। तो यहाँ से हम क्या समझे कि हमारे पास अगर कोई भी एक ठोस है उसकी आयतन नहीं बदलेगी अगर हम रूपांतरण करेंगे, चाहे हम सिर्फ आकार का रूपांतरण करें, चाहे हम सिर्फ उसके साइज का रूपांतरण करें, उसके माप का रूपांतरण करें, और चाहे हम आकार और माप दोनों का रूपांतरण कर दें तो भी हमारे पास आयतन नहीं बदलती है।
तो बस यही बेसिक कॉन्सेप्ट है जो हमें इस विषय में पढ़ना था। और अब आइए, क्योंकि हमें ये समझ में आ गया है तो कुछ प्रश्नों का हल करने का प्रयास करें। तो पहला प्रश्न जो हमारे पास यहाँ पे दिया गया है वो है, क्रमशः 6 सेंटीमीटर, 8 सेंटीमीटर और 10 सेंटीमीटर त्रिज्याओं वाले धातु के तीन ठोस गोलों को पिघलाकर एक बड़ा ठोस गोला बनाया गया है। इस गोले की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। तो हमारे पास कुछ इस तरीके का काम किया गया है कि हमारे पास तीन छोटे छोटे गोले थे और उनकी त्रिज्या हमें दी गई थी और हमने इनको पिघला करके एक बड़ा सा गोला बना लिया। अब प्रश्न ये है कि ये जो बड़ा गोला है इसकी त्रिज्या क्या होगी? तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपको अपना बेसिक कॉन्सेप्ट क्या रखना है कि रूपांतरण से पहले वाली जो आयतन है वो रूपांतरण के बाद वाली आयतन के बराबर ही होगी। तो रूपांतरण के पहले हमारे पास तीन गोले थे, तो हम क्या कहेंगे, तीनों गोलों की आयतन का योगफल नए गोले की आयतन के बराबर होगा। और हम तीनों गोलों की आयतन कैसे निकालेंगे, तो आइए हम उसके लिए सूत्र लिख लेते हैं। तो अगर हमारे पास कोई गोला है तो उसकी आयतन हम लिखते हैं four by three pi R cube से। और क्योंकि हमारे पास यहाँ पे तीन गोले अलग अलग हैं तो पहले के लिए आर वन लिख लेते हैं, दूसरे के लिए हम are to लिख लेते हैं और तीसरे के लिए हम यहाँ पे तीन होगा, तीसरे के लिए हम आर थ्री लिख लेते हैं। और जो नया गोला हमारे पास बन के आ रहा है उसके लिए हम आर लिख लेते हैं। तो ये इस तरीके से हो गया। और जहाँ पे आर वन का जो मान है वो छह है, are to का जो मान है वो आठ है और आर थ्री का जो मान है वो दस है। तो चलिए आइए इसको अब हल करने का प्रयास करें। और क्यों ना इन तीनों ही पदों में से मैं चार बटे तीन पाई को उभयनिष्ठ निकाल लूं। तो देखिए पहले पद में आर वन क्यूब बचा, दूसरे पद में are to cube बचा और तीसरे पद में आर थ्री क्यूब बचा और इसको मैंने बराबर कर दिया चार बटे तीन पाई आर क्यूब से। अब अगर मैं पूरे ही समीकरण में चार बटे तीन पाई से भाग दे दूं तो देखिए क्या होगा कि यहाँ पे चार बटे तीन, चार बटे तीन और ये पाई और ये पाई हट गया। और अगर इस तरफ भी मुझे ये करना ही पड़ेगा क्योंकि दोनों तरफ मुझे एक ही क्रिया करनी है। और इससे मुझे ये पता चला कि R one cube, R two cube और आर थ्री क्यूब का जो भी योगफल होगा वही हमारे पास जो नया गोला बना उसकी त्रिज्या के त्रिघात के बराबर होगा। तो अगर हम आर वन का यहाँ पे मान रखें तो वो हो गया छह क्यूब, are to जो है वो आठ क्यूब और यहाँ पे ये हो गया दस क्यूब और ये बराबर हो गया आर क्यूब के। तो चलिए आइए छह क्यूब निकाल लेते हैं। मुझे पता है कि छह क्यूब दो सौ सोलह होता है, आठ क्यूब जो है वो पाँच सौ बारह होता है और दस क्यूब जो है वो एक हजार होता है और इसके बराबर हो गया ये आर क्यूब. और जब मैं इन तीनों का योगफल करूंगी तो मुझे मिलेगा आठ दो सात एक और ये हो गया सत्रह सौ अट्ठाईस। तो अगर मुझे आर का मान निकालना है तो वो हो जाएगा इनका क्यूब रूट। और क्यूब रूट हम कैसे निकालते हैं, तो चलिए आइए इसको फैक्टराइज कर ले। तो वन सेवन टू एट का अगर हम गुणन गुणन खंडन करेंगे और सबसे पहले हम दो लेंगे तो ये हमें मिलेगा आठ छः चार, और फिर से अगर मैंने दो ले लिया तो ये बचा चार तीन दो, अगर फिर से मैंने दो ले लिया तो ये हो गया दो एक छः, फिर से अगर मैंने दो ले लिया तो ये एक ज़ीरो आठ, फिर से अगर मैंने दो ले लिया तो ये चौवन, और फिर से मैंने अगर दो ले लिया तो ये सत्ताईस, और अगर मैंने यहाँ पे तीन ले लिया तो ये नौ, और फिर से मैंने तीन ले लिया तो ये नौ तीन, और फिर से मैंने तीन ले लिया तो ये एक। तो यहाँ पे क्योंकि मुझे क्यूब रूट की बात करनी थी तो मैंने यहाँ पे तीन तीन के जो है वो समूह बना लिए, और इस तरह से मुझे यहाँ पे मिल जाएगा क्यूब रूट टू क्यूब का, फिर टू क्यूब का और थ्री क्यूब का, और ये मिल जाएगा दो गुना दो गुना तीन, जो कि हो जाएगा बारह। और क्योंकि मेरे सारे ही जो मान थे वो सेंटीमीटर में थे तो ये नाप भी सेंटीमीटर में ही होगी, और इसलिए हम ये कह सकते हैं जो नया गोला हमारे पास बन के आया उसका त्रिज्या क्या है, उसका त्रिज्या है बारह सेंटीमीटर। तो काफी आसान प्रश्न था ये। कुछ जरूरी चरण जो मैं आपको बताना चाहती हूँ वो ये कि देखिए यहाँ पे मैंने देखा कि मुझे जो समीकरण मिल रहा था उसमें बाईं तरफ और दाईं तरफ दोनों तरफ ही चार बटे तीन पाई था, इसलिए मैंने पाई की यहाँ पे जो मान है उसको नहीं रखा, क्योंकि पाई का मान जो है वो बाईस बटे सात होता है और वो भी अप्रोक्सीमेट होता है, और उसको फिर अगर हम लेते तो हमारे जो कैलकुलेशन है वो काफी टफ हो जाते हैं। तो यहाँ पे मैंने जितना पॉसिबल हो पाया बिना नंबर रखे कैंसिल किया, और आखिरी चरण में मैंने नंबर्स को रख करके फिर कैलकुलेशन परफॉर्म करी। तो आप भी कुछ इस तरीके का प्रश्न के अनुसार सकते हैं कि किस तरीके से हम कैलकुलेशन इजी करें। अगला प्रश्न जो हमें दिया गया है, बेस व्यास दो सेंटीमीटर और ऊंचाई 16 सेंटीमीटर के एक ठोस बेलन को पिघलाकर समान त्रिज्या के 12 ठोस गोले बनाए जाते हैं, प्रत्येक गोले का व्यास पता कीजिए। तो व्यास यानी कि डायमीटर, आपको एक बेलन दिया गया है जिसकी ऊंचाई और बेस डायमीटर गिवन है, और ये कहा जा रहा है कि उसको पिघला करके हमने क्या बनाए, ठोस गोले बनाए, और कितने बनाए, बारह बनाए, और प्रत्येक ठोस गोले का व्यास हमें बताना है। तो हमें कुछ जो यहाँ पे कंडीशन दी गई है वो इस प्रकार की है कि हमारे पास जो ये बेलन था उसकी ऊंचाई 16 थी और उसका व्यास जो है वो दो सेंटीमीटर दिया गया था, और प्रत्येक गोला जो है वो समान है, और इस तरीके से बारह गोले बने। तो मैंने यहाँ पे हर गोले के जो त्रिज्या है वो दो मान लिया, और जो भी यहाँ पे प्रश्न पूछा गया है उसका उत्तर देने के लिए मैं इस त्रिज्या का दो गुना कर लूंगी, क्योंकि यहाँ पे व्यास पूछा गया है। तो ये बात हमें अच्छे से समझ में आ गई, और चलिए आइए प्रश्न का हल करें। तो यहाँ पे जो मुझे कॉन्सेप्ट लगाना पड़ेगा वो यही कि जो मेरे पास ये बेलन है और उसकी आयतन है वो इन सारे ही जो गोले हैं उनके आयतन के योगफल के बराबर होगी। तो बेलन के लिए जो आयतन का मेरे पास सूत्र है वो है पाई आर स्क्वायर एच, और यहाँ पे मैं आर वन और एच वन लिख लेती हूँ क्योंकि मैं यहाँ पे रूपांतरण के पहले वाले जो आकार है उसके बारे में बात कर रही हूँ और आर वन जो है वो दो बटा एक हो जाएगा क्योंकि व्यास दो दिया है तो त्रिज्या जो है उसकी आधी हो जाएगी तो ये एक सेंटीमीटर हो जाएगा और ऊंचाई जो है वो हमको सोलह सेंटीमीटर ही दी गई है। और ये जो हमारे पास दिया गया बेलन था उसका हमने रूपांतरण करके बारह छोटे क्या बनाए, गोले बनाए और हर गोले के लिए हमारे पास जो आयतन है वो होती है चार बटे तीन पाई और क्योंकि यहाँ पे मैंने त्रिज्या को आर लिखा है तो ये आर क्यूब हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि दोनों ही तरफ़ मुझे पाई मिल रहा है तो पहला चरण ये कि मैं दोनों तरफ़ पाई से इसको जो है वो डिवाइड कर दूँगी या भाग दे दूँगी तो वो पाई कैंसिल हो जाएगा। अब चलिए आइए यहाँ पे जो मुझे मान दिए गए हैं वो रख लेते हैं और आर वन का मान जो है वो वन है तो वन स्क्वायर और एच वन का मान सोलह बराबर बारह गुना चार और ये तीन और फिर हमारे पास जो आर है वो ऐसे ही आ जाएगा। तो इसको हल करने के लिए आइए दोनों तरफ़ तीन से गुना कर लेते हैं और जब हम इस तरफ़ तीन से गुना करेंगे तो ये कैंसिल हो जाएगा। दोनों तरफ़ चार से जो है वो भाग दे देते हैं तो यहाँ पे जो चार है वो कैंसिल हो जाएगा। दोनों तरफ़ बारह से भी भाग दे देते हैं तो यहाँ पे जो बारह है वो कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमें क्या मिला, सोलह गुना तीन और यहाँ चार गुना बारह और ये हो गया आर क्यूब. तो सोलह गुना तीन और चार गुना बारह दोनों ही अड़तालीस हैं और यहाँ पे मैं आपको दिखा देती हूँ कि ये चार चौको सोलह हो जाएगा, चार तिया बारह, तीन तीन हट करके हमारे पास आर क्यूब का मान जो है एक आ गया और इसका आशय ये हुआ कि आर का भी मान जो है वो एक सेंटीमीटर हमारे पास आ जाएगा। तो इस प्रकार से हमने ये देखा कि जो हमारे पास नए गोले बने उनका जो त्रिज्या है वो कितना है, एक सेंटीमीटर ही है। मुझे आशा है मैंने आपको यहाँ पे इस वीडियो में जो भी बातें बताई आपको अच्छे से समझ आई होंगी।